हेलो बच्चों, welcome to biology bomb, myself Keshav Bansal. And आज हम इस वीडियो में क्या स्टडी करेंगे बच्चा? आज हम इस वीडियो में culture techniques for isolation of pure culture को स्टडी करेंगे। क्या पढ़ रहे हैं हम? Culture techniques for isolation of pure culture. ठीक है, तो मतलब हमें इससे ये समझ में आ रहा है कि हमें कुछ techniques पढ़नी है। ठीक है, किसके रिगार्डिंग techniques पढ़नी है? कुछ चीज़ को हम आइसोलेट कर रहे हैं, यानी अलग कर रहे हैं। तो हम आइसोलेट कर रहे हैं कल्चर को, कल्चर में से जो हमारी कल्चर Plate होती है, ठीक है, जो हमारा कल्चर है, चाहे वो पेट्री डिश में है, चाहे वो टेस्ट ट्यूब में प्रेजेंट है, यानी ब्रॉथ है, चाहे वो सॉलिड है, ठीक है, उस उसमें से हम कुछ आइसोलेट कर रहे हैं और क्या बना रहे हैं हम, क्या बना रहे हैं, हम बना रहे हैं pure culture. ठीक है, तो ये हमारा टॉपिक है आज का कि हम ऐसी technique स्टडी करेंगे जिससे हम एक कल्चर में से या फिर कहीं स्पेसिफिकली एक मिक्स्ड कल्चर में से एक pure culture को फॉर्म कर सकें। ठीक है, तो इसमें आपकी जो सबसे जो techniques आती हैं सबसे मेजर, वो कौन कौन सी होती हैं? पोर प्लेटिंग होती है, pour plating technique, spread plating technique, streaking technique and enrichment culture technique. ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये समझेंगे कि हमें ज़रूरत क्या है, कि हम क्यों इतनी मेहनत कर रहे हैं, हम क्यों उन techniques को यूज़ कर यूटिलाइज़ कर रहे हैं ताकि हम एक मिक्स्ड कल्चर से एक pure culture बना सकें। ऐसा क्यों करना चाह रहे हैं हम? तो पहले हम रीज़न समझते हैं इस चीज़ का। एक्चुअली क्या होता है कि जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो एक अपने नेचुरल हैबिटेट में जब ग्रो कर रहा होता है तो वहाँ पर आपको कभी pure culture देखने को नहीं मिलेगा। क्या मतलब कि वहाँ पर जो भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रो कर रहा होगा, जिसकी कॉलोनी फॉर्म हो रही होगी, वहाँ पर और भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट होंगे। ठीक है, यानी वो ग्रो कर रहा होगा इन कॉम्प्लेक्स मिक्स्ड पॉपुलेशंस, कि सिर्फ एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रो नहीं कर रहा, बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रो कर रहे हैं, तो मिक्स्ड कॉलोनीज देखने को मिलेंगी। ठीक है, ऐसे को हम कहते हैं मिक्स्ड कल्चर। ठीक, ये आपको नेचुरल हैबिटेट्स में देखने को मिलेगा। क्लियर। अब हम ऑब्वियसली बात हम कहना है कि नेचुरल हैबिटेट्स में माइक्रो ऑर्गेनिज्म को उठाएंगे। ठीक है, तो क्या होता है कि जब भी माइक्रो ऑर्गेन जो माइक्रोबायोलॉजिस्ट होते हैं, जब उन्हें स्टडी करना है, ठीक है, या फिर माइक्रो ऑर्गेनिज्म का कोई भी प्रोडक्ट यूटिलाइज करना है, तो उन्हें कोई एक particular type of micro organism चाहिए। ठीक है, अब वे क्या करेंगे, वे नेचर से उस माइक्रो ऑर्गेनिज्म का कल्चर लेंगे। ठीक है, बट हमने अभी पढ़ा है कि नेचर में आपको, यानी नेचुरल हैबिटेट में आपको जो ऑर्गेनिज्म है वो मिक्स्ड कल्चर में मिलेगा। अब जब वो मिक्स कल्चर में मिल रहा है, यानी बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म साथ में प्रेजेंट है जिनसे हमें कोई वास्ता नहीं है, ठीक है, जिनकी हमें ज़रूरत नहीं है, तो उसमें क्या होगा कि हम उसे, उस माइक्रो ऑर्गेनिज्म को प्रॉपरली स्टडी नहीं कर पाते।
ठीक है, क्योंकि हमें single type of micro organism चाहिए। तो हम क्या करते हैं, हम कुछ techniques का यूज़ करते हैं और क्या करेंगे, एक pure culture फॉर्म कर लेंगे। तो अब pure culture क्या हुआ, pure culture में आपको क्या मिलेंगे, pure culture में आपको पॉपुलेशन मिलेगी, सेल्स की पॉपुलेशन मिलेगी जो किससे राइज कर रही है, एक सिंगल सेल से। और और एक सिंगल सेल किसी ना किसी स्पीशीज़ को बिलोंग करेगा। तो हम यहाँ कह सकते हैं कि ये जो पॉपुलेशन बनी है ये एक इंडिविजुअल स्पीशीज़ की पॉपुलेशन बनी है। तो अगर एक सिंगल सेल से कल को पॉपुलेशन अराइज कर रही है बहुत सारे सेल्स की, ठीक है, तो ये सारे के सारे एक ही स्पीशीज़ के सेल होंगे, ठीक है। तो ये होता है pure culture, क्लियर। तो हम क्या करें, मिक्स कल्चर से pure culture बना रहे हैं, क्यों बना रहे हैं वो हमने देख लिया, ठीक है। अब इसे बनाने की, pure culture फॉर्म करने की कई सारी techniques है, ठीक है। जो मेजर है वो हमारा टॉपिक का है कि spread plate technique, streak plate method, pour plate method and enrichment culture culture technique, ठीक है। मेथड कह दो आप, Technique कह दो, एक ही बात है, कुछ इश्यू नहीं है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं Spread Plate मेथड की, ठीक है। तो इसमें हम क्या करते हैं, इसमें हम कल्चर लेंगे, ठीक है, उसे डिल्यूट करेंगे। सबसे पहले जो हमारा कल्चर है उसे हमने क्या किया, उसे डिल्यूट किया, ठीक है, और उसे हमने मिक्स नहीं करना है अगार के साथ, हमें अगार के साथ उसे मिक्स नहीं करना है, ठीक है। तो हमने क्या किया, सीधा उसे डिल्यूट किया। डिल्यूट करने के बाद हमने, जैसे फिगर में आपको शो हो रहा है कि अगार Plate ली और उसके सेंटर में डिल्यूटेड इनोकुलम को पुट कर दिया, ठीक है। अब क्या होगा, फिर हमने एक लेना है बेंट स्टरलाइज। सबसे पहले मेन बात क्या, स्टरलाइज, बिकॉज हम यहाँ पर जो भी microbiology एक्सपेरिमेंट्स होते हैं वहाँ पे एसेप्टिक कंडीशंस होना, वहाँ पे स्टरलाइज कंडीशंस होना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बिकॉज अभी भी हम क्या कर रहे हैं, मिक्स्ड कल्चर से pure culture बना रहे हैं, और हमने अगर स्टरलाइज नहीं किया हमारे इंस्ट्रूमेंट्स तो ऑब्वियस हो सकता है उसके अंदर ऑलरेडी माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट हो उसके ऊपर, तो हमारा pure culture वापस से मिक्सड हो जाएगा। तो इसलिए हम स्टरलाइज्ड बेंट रॉड लेंगे या फिर कहें एल शेप्ड रॉड, जैसे आपको फिगर में दिख रहा है ये एल शेप्ड है, ठीक है। तो इसे हम कहते हैं स्प्रेडर, इस रॉड को हम कहते हैं स्प्रेडर। तो इसे लेंगे, स्टरलाइज करेंगे और इनोकुलम को जो हमने इस अगार Plate के सेंटर में रखी थी उसे स्प्रेड करेंगे, जैसे आपको फिगर में शो रहा होगा, ठीक है, उसे स्प्रेड करेंगे। और अब क्या करेंगे, हम उसे इनोकुलेट होने के लिए छोड़ देंगे, सॉरी अब उसे हम कुछ टाइम के लिए छोड़ देंगे और उसे इंक्यूबेशन होने देंगे। उसका इंक्यूबेशन किसमें हम करेंगे, इंक्यूबेटर में, ठीक है। तो अब हमने स्प्रेडिंग कर दी, स्प्रेडिंग होने के बाद हमने उसे इंक्यूबेटर में रख दिया, ठीक है। बैक्टीरिया के हिसाब से जो भी हमें पता है कि जो हम आइसोलेट करें उसके हिसाब से हमने एक प्रॉपर टेम्परेचर उसे प्रोवाइड कर दिया। तो अब क्या होगा कि इंक्यूबेट होने के बाद, जैसा आपको फिगर में शो हो रहा है, इंक्यूबेट होने के बाद अब ये कॉलोनीज जो होंगी सेपरेट सेपरेट कॉलोनीज फॉर्म होंगी। पहले हमारा एक कंप्लीट पे कंप्लीट पेस्ट था, ठीक है। हो सकता है कि जो हमारा पेस्ट है इसके इसके अंदर कई सारे टाइप के मिक्स कल्चर कॉलोनीज प्रेजेंट हों, ठीक है, जो मैं आपको डिफरेंट डिफरेंट कलर से शो कर रहा हूँ। लेकिन जब हमने इसे स्प्रेड कर दिया, स्प्रेड होने के बाद जब हमने इंक्यूबेट किया तो हमने क्या देखा कि अब ये क्या कर रहे हैं, ये इंडिविजुअल कॉलोनीज फॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। तो अब हम इजीली आइसोलेट कर सकते हैं इस चीज़ को ऐसे, ठीक है। तो, तो हमने क्या किया, हमने स्प्रेड कर दिया इसे, तो ये है स्प्रेडिंग Plate मेथड। और इंक्यूबेशन होने के बाद पता चलेगा कि इंक्यूबेशन होने के बाद ही हम इसमें से कॉलोनीज निकाल पाएंगे, ठीक है, क्योंकि ये तो हमने सिर्फ सेपरेट किया है, क्लियर। फिर उसे इंक्यूबेट होने देंगे और सेपरेट कॉलोनीज फॉर्म हो जाएंगी। और इंपॉर्टेंट बात क्या है कि हमने सरफेस पर किया है, हमने अगार Plate के सरफेस पर किया, तो आपको कॉलोनीज कहाँ मिलेंगी, सरफेस पर, ठीक है, बिकॉज आगे चल के एकदम जो Pour Plate मेथड होता है उसमें आपको सरफेस पर मिलती है और अंदर भी मिलती है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, जैसे हमने अगार के साथ मिक्स नहीं किया इसे, ठीक है, इसे हमने डिल्यूट किया है, बिकॉज इन्हीं स्पेसिफिक पॉइंट्स के बेसिस पर ये और मेथड से डिफर करते हैं। एक कॉमन पर्पस सबका वही है कि pure culture फॉर्म करना है, लेकिन सर्टेन चीज़ें उनमें आस्पेक्ट डिफर करते हैं, तो वो आपको ध्यान रखना है क्या डिफर करता है, ये वहीं से एमसीक्यूज बनते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं Streak Plate मेथड की। किसकी बात करते हैं बच्चा, हम Streak Plate मेथड की बात करते हैं। तो Streak Plate मेथड में क्या होता है कि यहाँ पर हम इनोकुलम लेंगे और उसे डिल्यूट नहीं करेंगे, ठीक है, हम यहाँ पर डिल्यूशन इनोकुलम का नहीं करेंगे जैसे हमने Spread Plate में किया था, ठीक। यहाँ पे हमने सीधा इनोकुलम लिया और इस बार हमने उसे सेंटर में रखने की बजाय अगार Plate के उसे हमने एज पर रखा है। किसकी हेल्प से, इनोकुलेटिंग लूप की हेल्प से, ठीक है। पहले में इनोकुलेटिंग लूप की ज़रूरत ही नहीं थी, वहाँ पर हमने स्प्रेडर यूज़ किया, ठीक है। यहाँ पर हम इनोकुलेटिंग लूप यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, और एज पर रख रहे हैं जिससे आपको फिगर में शो हो रहा है, ठीक है। ऐसे हमने इनोकुलेटिंग लूप लिया और एज पर हमने अगार Plate रख दिया। अब हमने क्या किया, हमने ये सेक्टर फर्स्ट को स्ट्रीक किया, यानी हमने हमारा इनोकुलेटिंग लूप लिया और यहाँ पे जो एज पर हमने इनोकुलम लिया है, ठीक है, जो ऑब्वियस बात है मिक्स्ड कल्चर है, तो उसे हम स्ट्रीक कर रहे हैं, ठीक है, उसे हम यानी लाइनें खींच रहे हैं हमारी अगार Plate पर, ठीक है। हमने सर्टेन सेक्टर्स में से डिवाइड कर दिया, तो ये हमारा हो गया सेक्टर वन, ठीक। अब क्या होगा, हमने फिर क्या किया, हमारे जो, अ, इनोकुलेटिंग लूप है उसे स्टरलाइज किया। स्टरलाइज करने के बाद हमने अब सेकंड सेक्टर को स्ट्रीक आउट करना है, ठीक है। तो हम सेकंड सेक्टर को स्ट्रीक आउट करेंगे, तो इसके लिए हम इनोकुलम कहाँ से ले रहे हैं, इसके लिए हम इनोकुलम ले रहे हैं सेक्टर वन से, जो हमने अभी स्ट्रीक आउट किया है, ठीक है। तो हमने यहाँ से इनोकुलम लिया, तो इनोकुलम लेने के बाद हमने सेक-, अ, सेक्टर सेकंड स्ट्रीक आउट कर दिया, ठीक है। अब जब हमने सेक्टर सेकंड स्ट्रीक आउट कर दिया, ऐसे ही हम सेम प्रोसेस यूज़ करेंगे और सेक्टर थर्ड को स्ट्रीक आउट करेंगे। बस यहाँ पर हम क्या अलग कर रहे हैं, यहाँ पर हमने इनोकुलम लिया सेक्टर सेकंड से, यहाँ से, ठीक है।
तो इस तरह करते करते जब हम और भी सेक्टर स्ट्रीक आउट कर देंगे तो हम क्या होगा कि हर बार जैसे जैसे हम स्ट्रीक कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर क्या था, हमारे मिक्स पॉपुलेशन प्रेजेंट थी, यहाँ पर क्या था, यहाँ पर मिक्स पॉपुलेशन प्रेजेंट है, ठीक है। तो हम क्या कर रहे हैं, हमसे उसे उसे हमने फैला दिया, स्ट्रीक आउट कर दिया। जब स्ट्रीक आउट कर रहे हैं तो क्या होगा, सेल्स सेपरेट होने लगेंगे, यानी होस्ट इंडिविजुअल जो सेल्स हैं उसके ड्रॉप होने के चांसेस इंक्रीज होने लगेंगे, ठीक है। तो जैसे हम हर बार स्ट्रीक करते चलेंगे तो जो हमारा सबसे लास्ट सेक्टर होगा उसमें सबसे ज़्यादा चांसेस होंगे कि हम जब इसमें से इनोकुलम पिक करें इंक्यूबेट करने के लिए तो वो एक इंडिविजुअल सेल हो, यानी वो एक pure culture हो। समझ रहा हो मेरी बात कि हम हर बार स्ट्रीक कर रहे हैं तो यहाँ पर ज़्यादा सेल्स थे, यहाँ पर कम सेल्स होंगे, तो हमने यहाँ से वापस स्ट्रीक करना शुरू किया। जब हमने यहाँ से स्ट्रीक करना शुरू किया तो क्या होगा कि इसमें अब और कम सेल्स होंगे, ठीक है, क्योंकि हम क्या बार बार क्या कर रहे हैं, हम एक हमारे पास काफ़ी थिक इनोकुलम था उसे हम स्ट्रीक कर रहे हैं तो इंडिविजुअल सेल्स के चांसेस ज़्यादा होंगे। तो इसलिए हम जो इंक्यूबेशन के लिए इसमें से इनोकुलम लेंगे अल्टीमेटली, वो हम क्या लेंगे, जो सॉरी जो जहाँ से हम pure culture को उठाएंगे, ठीक है, जहाँ से हम इनोकुलम लेंगे pure culture बनाने के लिए, वो सबसे लास्ट सेक्टर होगा, ठीक है। तो लेट हमने ये प्रोसेस कर दिया, अभी आपको इस प्रोसेस पर फोकस करना, लेट हमने प्रोसेस कर दिया, ठीक है, हमने जो हमारे सेक्टर से हमने स्ट्रीक आउट कर दिया। अब मैं क्या कर रहा हूँ, अब मैं इसे इंक्यूबेटर में रखूँगा, ठीक है। तो इंक्यूबेटर होने के इंक्यूबेशन होने के बाद आपको जो फोटो होगी कुछ ऐसी दिखेगी, ठीक है, कुछ सिमिलर ऐसी दिखेगी। तो आप इसमें देखो रिजल्ट स्पीक कर रहा है अपने आप कि यहाँ पर जब हमने एज पर इनोकुलम रखा, ठीक है, तो हमें बहुत सारे सेल्स थे, ठीक है। लेकिन जैसे जैसे फिर हमने और सेक्टर स्ट्रीक आउट करने शुरू किए, ठीक, और सेक्टर स्ट्रीक आउट करने शुरू किए, तो यहाँ पर अभी भी पूरी पूरी लाइन आ रही है। या हर एक लाइन क्या शो कर रहा है कि वहाँ पर माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट है, ठीक है। लेकिन जैसे जैसे हम सबसे लास्ट वाले सेक्टर में पहुँचे तो आपको कंप्लीट लाइन से शो नहीं हो रही है। क्यों? Because सब जगह माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट नहीं है। जहाँ पर आपको स्पॉट्स दिख रहे हैं, जैसे ये जो स्पॉट्स आपको ये दिख रहे हैं, ये क्या शो कर रहा है कि इंडिविजुअल कॉलोनीज शो कर रहा है, ठीक है, इंडिविजुअल सेल शो कर रहा है, ठीक है। तो ये आपको इसलिए शो हो रहा है because यहाँ पर अब ये कंप्लीट लाइन नहीं है, ठीक है, तो मिक्स नहीं है एक दूसरे में, तो इंडिविजुअल कॉलोनीज है, तो यहाँ पर प्योर कॉलोनीज प्रेजेंट है। अब हमें जब pure culture लेना होगा हम यहाँ से पिकअप कर सकते हैं अपने अपना जो सेल है, ठीक है, pure culture आगे फॉर्म करने के लिए और, ठीक है। तो जैसे स्प्रेडिंग Plate मेथड था उसमें भी हमने क्या किया, इंडिविजुअल सेल्स को सेपरेट किया ताकि प्योर कॉलोनीज बन सके, यही हमारे pure culture की डेफिनेशन है, वही हमने स्ट्रीकिंग Plate मेथड से किया है, ठीक है। सर्टेन डिफरेंसेस रहे हैं कि यहाँ पर हमने डिल्यूट नहीं किया, अगर Plate की हमने एज पर इनोकुलम रखा है, इनोकुलेटिंग लूप का इस्तेमाल किया है, ठीक है। तो अब हम एक बार रीड ले लेते हैं जो हमने सारा स्टडी किया इसमें। तो हमने इनोकुलेटिंग लूप लिया, ठीक है, हमने इनोकुलेटिंग लूप लिया और माइक्रोबायल मिक्सचर को कहाँ पर ट्रांसफ़र कर दिया, अगार प्लेट की एज पर, ठीक है। फिर हमने क्या किया, हमने करना क्या है पहले ही बता दिया हमने, स्ट्रीक आउट करना है इनोकुलम को किसके, अगार प्लेट के सरफेस पर। तो जब हम सबसे फर्स्ट सेक्टर स्ट्रीक आउट कर दिया हमने, ठीक है, उसके बाद हम सेकंड सेक्टर को स्ट्रीक आउट करेंगे और उसके लिए हम इनोकुलम कहाँ से लेंगे, फर्स्ट सेक्टर से। ऐसे सिमिलर प्रोसेस चलेगा। तो हम बता रहे हैं कि हमने थर्ड सेक्टर को जब स्ट्रीक आउट करना है तो सिमिलर प्रोसेस में स्ट्रीक आउट किया, बस इनोकुलम इस बार कहाँ से लिया, इस बार सेकंड सेक्टर से। ऐसे हम फोर्थ सेक्टर से को स्ट्रीक आउट करेंगे, ठीक है। तो इससे क्या हो रहा है, सबसे हम कर क्यों रहे हैं कि हर बार जब हम स्ट्रीक आउट कर रहे हैं तो अल्टीमेटली क्या होगा, कम से कम सेल्स लूप पर रहने लगेंगे, ठीक है, बिकॉज हम इस बार हर बार उस जगह से इनोकुलम उठा रहे हैं जहाँ पर सेल्स और कम होते जा रहे हैं, ठीक है, हर बार उस सेक्टर से उठा रहे हैं नेक्स्ट सेक्टर स्ट्रिक आउट करने के लिए। तो क्या होगा, सिंगल चांस जो सेल्स हैं उनके ड्रॉप करने के चांसेस इंक्रीज हो जाएंगे जब हम, हम उसे अगार सरफेस पर, सरफेस पर इनोकुलेटिंग लूप को स्ट्रिक आउट करेंगे, ठीक है। और क्या होगा कि इंक्यूबेट करने पर हमें सेपरेट कॉलोनीज मिल जाएंगी, जैसा आपको फिगर में शो हो रहा है इस वाली में, ठीक है। अब हमारे दो मेथड्स हो गए, हम बात करते हैं Pour Plate मेथड की, ठीक है। वहाँ पर तो हमने अगार, अ, जो था अगार को यूज़ किया और हम पेट्री डिश पर कर रहे थे, ठीक है। यहाँ पर हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम जो हमारा, उम, क्या कहते हैं, जो हमारा माइक्रोबायल मिक्सचर है, जो हमारा कल्चर है, मिक्स्ड कल्चर है, उसे हम बहुत ज़्यादा डिल्यूट करते हैं, यानी कई बार डिल्यूट करेंगे। तो यहाँ पर भी हमें डिल्यूशन देखने को मिलेगा, ठीक है। हमने सैंपल उसमें पढ़ा है Spread Plate में डिल्यूशन और Pour Plate में अब डिल्यूशन की बात की है, Spread Plate में डिल्यूशन नहीं होगा, ठीक है। तो हमने यहाँ पर भी कई बार डिल्यूट किया, तो इससे हम क्या कर रहे हैं, डिल्यूट क्यों कर रहे हैं, वहाँ पर भी हमने डिल्यूट क्यों किया, बिकॉज लेट ये हमारा एक ओरिजिनल कल्चर है, ठीक है। इसके अंदर आपको दिख रहा होगा ग्रीन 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 करके बहुत सारे, अ, मगर माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्रेजेंट है, ठीक है। और बाकी हमारा जो ऑरेंज कलर से है वो सॉल्यूशन है, मतलब जो हमारा सॉल्वेंट है, ठीक है। तो हर बार जब हम डिल्यूट कर रहे हैं, हर बार डिल्यूट करने से क्या हुआ कि हमारे स-, जो माइक्रोबायल मिक्सचर है, ठीक है, उसकी क्वांटिटी कम होने लग गई, यानी अब कम से कम सेल्स प्रेजेंट होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमने इस वे में डिल्यूट किया कि हम क्या कर रहे हैं, हम ऐसी, अ, सैंपल में से पोर कर रहे हैं वन एम एल, लेट ये हमने ओरिजिनल टेन एम एल का सैंपल था, ठीक है, इसमें से हमने one M L next test में पोर किया, ठीक है, जिसके अंदर nine M L S two O था, ठीक है, तो टेन एस पर माइनस वन का डिल्यूशन हो गया, ठीक है। और इस बार हमने क्या किया, इसके बाद हमने एक, एक और नेक्स्ट टेस्ट ट्यूब में पोर किया, ठीक है, नेक्स्ट टेस्ट ट्यूब में पोर किया हमने, तो इस बार हमने उस क्या किया, वापस नाइन एम एल एच लिया, ठीक है, वन एम एल इस बार इसमें से लिया, ठीक है। तो हर बार क्या हो रहा है, डिल्यूशन कर रहे हैं, ठीक है। तो हमने पोरिंग कर रहे हैं इसके अंदर, और इसमें हम क्या करेंगे, जब हम डिल्यूट कर देंगे, ठीक है, जब हमने ये सब प्रोसेस कर लिया, उसके बाद हम क्या करें, उसके बाद हम अगार के साथ इसे मिक्स करेंगे। देखो इंपॉर्टेंट बात है, हम क्या कर रहे हैं, हम अगार के साथ मिक्स कर रहे हैं। तो जब हमने डिल्यूट कर लिया, डिल्यूट करने के बाद हम अगार के साथ, वो भी जो लिक्विड अगार होगा, ठीक है, हम लिक्विड अगार के साथ, बिकॉज अगर सॉलिड होगा तो मिक्स नहीं होएगा इसके अंदर, ठीक है। तो लिक्विड अगार करने के लिए हमें टेम्परेचर भी कितना रखना होगा, 45 डिग्री सेल्सियस। ये सर इंपॉर्टेंट बात है, बहुत से एमसीक्यूज बनते हैं यहाँ से, ठीक है, कि हम डिल्यूट करने के बाद, Pour Plate मेथड की हम बात कर रहे हैं, हमने कई बार डिल्यूट करना है सीरियली से, और डिल्यूट करने के बाद हम लिक्विड अगार से मिक्स करेंगे इसे, ठीक है, मिक्सिंग कर रहे हैं जब तक हमने नहीं करी, ठीक है। और मिक्स करने के लिए हमें लिक्विड अगार चाहिए, और लिक्विड अगार कब होगा, जब वो 45 डिग्री तक आ जाएगा, ठीक है, वरना वो सॉलिडिफाइड फॉर्म में होगा, ठीक है। फिर हम इसे जब हमने लिक्विड अगार के साथ मिक्स कर दिया तो हमने उसे इमीडिएटली किस में पोर कर देना है, कल्चर डिशेस में हमने पोर कर देना है, ठीक है। तो हम उसे क्या करेंगे, इस बार कल्चर डिश में कोई पहले से अगार प्रेजेंट नहीं होगा, बिकॉज अगार हमने अब मिक्स कर दिया, ठीक है। अब वो अगार कुछ टाइम में सॉलिडिफाई हो जाएगा, इसलिए हमने इंस्टेंटली डाल देना है उसे पेट्री डिश के अंदर, ठीक है, अगार के बाद मिक्स, अगार से मिक्स करने के बाद। तो लेट हम क्या, हम देखते हैं कि एक तो हमने टेस्ट ट्यूब ली यहाँ से, ठीक है, ये वाली टेस्ट ट्यूब, और एक हमने टेस्ट ट्यूब ली यहाँ से, ठीक है। तो जैसे ऑफकोर्स ये ज़्यादा डिल्यूटेड टेस्ट ट्यूब है, यानी इसके अंदर जो टेस्ट ट्यूब है, सैंपल है वो ज़्यादा डिल्यूटेड है, तो क्या होगा, इसमें हमें फ्यूअर कॉलोनीज देखने को मिलेंगी और इसमें हमें जबकि ज़्यादा कॉलोनीज देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो pureculture होने के चांसेस किसमें ज़्यादा हैं, किसमें ज़्यादा चांसेस हैं कि इंडिविजुअल सेल्स प्रेजेंट होंगे, ठीक है, इसके अंदर, ठीक है। तो यही सब फंडा है कि हम क्या करें, हम हर बार एक तरह से माइक्रो, जो माइक्रोबायल पॉपुलेशन है उसे रिड्यूस कर रहे हैं, ताकि हमारे इंडिविजुअल सेल मिलने के चांसेस ज़्यादा हो जाएं, और वही इंडिविजुअल सेल जब कॉलोनीज फॉर्म करते हैं वही क्या कहलाता है, pureculture कहलाता है, ठीक है। तो हमारे तीनों मेथड हो गए। एक बार इसकी रीड ले लेते हैं। तो हमने क्या किया, ओरिजिनल सैंपल को हमने डिल्यूट किया है, ठीक है। डिल्यूट करने के बाद हमने लिक्विड अगार से मिक्स किया है जो 45 डिग्री सेल्सियस पर थी, ठीक है। फिर हमने इमीडिएटली इसे पोर कर दिया स्टेराइल कल्चरल डिशेस में। स्टेराइल कल्चरल डिशेस में पोर करने के बाद जब, जब अगार हार्ड हो गया, ठीक है, तो अब फिर हम उसे इंक्यूबेट भी करेंगे, ठीक है। ऑब्वियसली बात है, इंक्यूबेट, इंक्यूबेशन करेंगे हम। इंक्यूबेशन करने के बाद हमें पता चलेगा कि जो सेल्स है इंक्यूबेशन, आफ्टर इंक्यूबेशन वे इंडिविजुअल कॉलोनीज फॉर्म कर रहे हैं, ठीक है।
और जैसे हमने यहाँ पर बताया भी गया है कि जो Spread Plate और Pour Plate मेथड है, ये भी पूछ लेते हैं कि हम नंबर ऑफ सेल्स किसमें पता कर सकते हैं, ठीक है, कि कितने नंबर ऑफ सेल्स प्रेजेंट हैं। तो ये हम Spread Plate मेथड से और Pour Plate मेथड से पता पता कर सकते हैं, ठीक है, कि पॉपुलेशन में कितने नंबर ऑफ सेल्स प्रेजेंट हैं, ठीक है। और डिल्यूशन का मेथड हमने किस किस उसमें यूज़ किया है, डिल्यूशन का मेथड भी हमने Spread Plate और Pour Plate मेथड में यूज़ किया है, ठीक है। स्ट्रीकिंग में हमने डिल्यूशन नहीं किया, क्लियर। और साथ में जो आपको कॉलोनीज होंगी, ठीक, जो भी कॉलोनीज यूजुअली ग्रो करती हैं, तो आपको एज जो भी आपकी पेट्री डिश होगी, आप जनरली इंक्यूबेशन होने के बाद, ठीक है, कि आप एक ऑब्जर्वेशन ले सकते हो कि जो एज है, ठीक है, वहाँ पर आपको ज़्यादा अमाउंट ऑफ कॉलोनीज ग्रो करती हुई मिलेंगी, बिकॉज वहाँ पर क्या होगा, वहाँ पर रिसोर्सेज जो हमने अगार में प्रोवाइड किए हैं वो ज़्यादा इकट्ठी हो जाती है, ठीक है, बिकॉज अगार क्या कर रहा है, न्यूट्रिएंट प्रोवाइड कर रहा है, क्लियर। फिर आपका एक लास्ट मेथड आता है जिसे हम कहते हैं Enrichment Culture Technique. क्या आता है, Enrichment Culture Technique. यहाँ पर हम क्या चीज़ यूज क्या करते हैं, लेट मेरे को कोई माइक्रो ऑर्गेनिज्म चाहिए, मेरा मतलब मेरे पास एक मिक्स्ड कल्चर प्रेजेंट है, ठीक है, मेरे पास एक मिक्स्ड कल्चर प्रेजेंट है और उसमें ए टाइप ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, बी टाइप ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म है and C type of micro organism है। तो ये तीन माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसके अंदर प्रेजेंट है, ठीक है, ये थ्री टाइप्स के माइक्रो ऑर्गेनिज्म उसमें प्रेजेंट हैं। तो मैं क्या करूँगा, अगर मुझे मेरा micro organism of interest A है, यानी मुझे ए चाहिए, मेरे को बी नहीं चाहिए, मेरे को सी नहीं चाहिए, तो मैं क्या करूँगा, मैं ऐसी कंडीशंस प्रोवाइड करूँगा जिससे ए तो ग्रो करे लेकिन बी और सी वो ग्रो ना करे, ठीक है। तो इंक्यूबेशन के बाद क्या होगा, मैंने ऐसा मतलब मैंने इस बार ऐसा न्यूट्रिएंट प्रोवाइड किया है, ठीक है, मैंने ऐसा न्यूट्रिएंट प्रोवाइड किया है कि ए तो ग्रो कर जाएगा लेकिन और जो, जो कमेंसल बैक्टीरिया है, जो कंटामिनेटिंग बैक्टीरिया है, ठीक है, वो ग्रो नहीं कर रहा है, ठीक है। तो क्या होगा, इंक्यूबेशन के बाद मुझे ए जो कॉलोनीज फॉर्म होती हुई मिलेंगी वो एक ही मिलेगी, तो ऑलरेडी क्या हुआ, pureculture हो गया, ठीक है। तो Enrichment Culture Technique नाम सजेस्ट कर रही है, हम उसे ही उसी माइक्रो ऑर्गेनिज्म को एनरिच करेंगे, उसकी ग्रोथ को फेवर करेंगे जो हमारा, जो हमें माइक्रो ऑर्गेनिज्म चाहिए, ठीक है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म ऑफ इंटरेस्ट। और हम किसको, और जो हमारा कंपटीशन है, कमेंसल है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो हमें नहीं चाहिए, ठीक है, उसे हम ग्रो होने नहीं देंगे, ठीक है। मतलब हम जानबूझ के ऐसी कंडीशंस प्रोवाइड करेंगे कि वो ग्रो नहीं करे, वरना हो, वरना ए भी ग्रो कर गया और बी भी ग्रो कर गया तो फिर, फिर प्रॉब्लम है, ठीक है। तो हम ऐसी कंडीशन प्रोवाइड कर रहे हैं कि सिर्फ हमारा ऑर्गेनिज्म जो इंटरेस्ट का है वही ग्रो करेगा, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, उसके लिए हम ऐसा न्यूट्रिएंट प्रोवाइड कर सकते हैं, ठीक है, उसके लिए हम ऐसा न्यूट्रिएंट प्रोवाइड कर सकते हैं कि जिसे, जिसे ए ही यूटिलाइज कर सके और बी यूटिलाइज ना कर सके। ऐसी एनवायरमेंटल कंडीशन प्रोवाइड कर सकते हैं कि लेट कोई, आ, आ, लेट कोई सैक्रोफिलस बैक्टीरिया है, ठीक है, सैक्रोफिलस माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जो बहुत कम टेम्परेचर रेंज में ग्रो करता है, ठीक है। तो हम हाई टेम्परेचर रेंज सेट कर देंगे, ठीक है। ये लेट ये जो बी वाला है ये बहुत कम टेम्परेचर रेंज में ग्रो करता है, ठीक है, सिर्फ max to max fifteen degree Celsius तक ग्रो कर, कर पाएगा ये, ठीक। और जो दूसरा वाला है वो हाई टेम्परेचर तक को भी सह सकता है, लेट वो एक मीजोफाइल है। तो क्या होगा, हमने अगर 35 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर प्रोवाइड करा दिया तो हमारा ए तो ग्रो कर जाएगा बट बी ग्रो नहीं करेगा, बी ग्रो नहीं करेगा बिकॉज वो एक सैक्रोफाइल है, ठीक है। तो हम ऐसे एनवायरमेंटल कंडीशंस भी सेट कर सकते हैं apart from providing enrichment through nutrient, ठीक है। और uh, इसका एक काफ़ी अच्छा एग्जाम्पल आता है, एक बैक्टीरिया है जैसे जो किसे डिग्रेड करता है, एक हमारा जो बैक्टीरिया है जो डिग्रेड करता है टू फोर डी, यानी एक ये हर्बिसाइड है two four dichlorophenoxy acetic acid, ठीक है। अब ये बैक्टीरिया क्या करता है, इसे as a carbon source use करता है, ठीक है। तो अगर हमने आ, हमारे पास मिक्स कल्चर प्रेजेंट है मान लो पहले, तो हमने सिर्फ एज अ कार्बन सोर्स सिर्फ यही प्रोवाइड करा है टू फोर डी, ठीक है। तो अब क्या होगा, वही माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रो कर पाएंगे, वही बैक्टीरिया ग्रो कर पाएगा जो इसे एज अ जो टू फोर डी को डिग्रेड कर सके, जो उसे एज अ कार्बन सोर्स इस्तेमाल कर सके, ठीक है। और हमने और भी हमने जो और सारे न्यूट्रिएंट वो प्रोवाइड करा दिए, ठीक है, बट कार्बन भी एक एसेंशियल इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट है, ठीक है। तो हमारा माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या होगा, जो कमेंसल है यानी जो हमें नहीं चाहिए वो यहाँ पर लिमिट कर जाएगा, ठीक है। कि हमने कार्बन सोर्स जो प्रोवाइड करी वो टू फोर डी प्रोवाइड कर दी, अब उसे एज अ कार्बन सोर्स वही यूज़ कर पाएगा बैक्टीरिया जो उसे तोड़ पाएगा, ठीक है। और जो बैक्टीरिया वो कार्बन सोर्स यूज़ नहीं कर पाएंगे और न्यूट्रिएंट ना मिलने पर वो ग्रो नहीं करेंगे, ठीक है। तो अल्टीमेटली हमें इंक्यूबेशन के बाद वही बैक्टीरिया मिलेगा जो इसे यूज़ कर पाएगा, ठीक है। तो यही होता है Enrichment Culture Technique। जैसे आपको फिगर में शो हो रहा है, ये वाली फिगर है, इसमें क्या किया हमने, देखो हमने जो न्यूट्रिशन प्रोवाइड करा हमने टाइप ऑफ अगार चेंज कर दी, मैककॉन्की अगार, न्यूट्रिएंट अगार, ठीक है। तो अब क्या हम देख रहे हैं कि ई कोलाई जो है वो तीनों में ग्रो कर गया, ठीक है, लेकिन अब स्टेफिलोकोकस जो है वो सिर्फ न्यूट्रिएंट अगार में ग्रो कर रहा है, ठीक है। स्टेफिलोकोकस ऑरियस जो है वो ना आपको मैककॉन्की अगार में मिलेगा, ठीक है, तो सिर्फ किसमें मिल रहा है, न्यूट्रिएंट अगार में मिल रहा है। तो देख रहे हो कि हमने सिर्फ न्यूट्रिशन चेंज कर दिया, तो इस बार क्या हुआ, पहले लेट ये ग्रो कर रहा था, ठीक है, अब जो हमारा बी टाइप का माइक्रो ऑर्गेनिज्म है वो इसमें ग्रो नहीं किया, क्यों, बिकॉज उसे वैसा एनवायरनमेंट नहीं मिला, ठीक है। जबकि एस्केरिशिया कोलाई आपका ई कोलाई ग्रो कर गया दोनों में। तो यही हम क्या कर रहे हैं, न्यूट्रिएंट के साथ या फिर एनवायरमेंटल कंडीशन के साथ छेड़छाड़ कर रहे हैं, जिससे हमारा ऑर्गेनिज्म से ग्रो करेगा और दूसरा ग्रो नहीं करेगा, ठीक है। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा।
और अब हम क्या करते हैं, हम जो भी पढ़ा उसकी जल्दी जल्दी से एक समरी ले लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हमने बात की pureculture techniques की, क्यों ज़रूरी है, बिकॉज माइक्रोबायोलॉजिस्ट के लिए प्रॉब्लम पॉज करता है, बिकॉज नेचुरल हैबिटेट्स के अंदर आपको मिक्स्ड कल्चर मिलेगा, यानी माइक्रो ऑर्गेनिज्म आपको मिक्स पॉपुलेशंस में ग्रो करते हुए पाए जाएंगे। अब हमें क्या करना होता है, माइक्रोबायोलॉजिस्ट को अगर एक माइक्रो ऑर्गेनिज्म को स्टडी करना है तो उसके लिए मिक्स कल्चर यूजलेस है, ठीक है। तो वो क्या करता है, मिक्स कल्चर से pure culture फॉर्म करता है और उसकी सर्टेन techniques हैं, ठीक है। कौन कौन सी techniques हैं आपकी, सबसे पहले आती है spread plate method, streak plate method, pour plate method and enrichment culture technique, ठीक है। आप सब में technique या मेथड कुछ भी लगा सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले हमने Spread Plate मेथड पढ़ी, हमने बात करी, इसमें हमारा जो कल्चर है उसे हम मिक्स नहीं करेंगे अगार के साथ, ठीक है। So it's not a mix with agar medium, और हम यहाँ पर डिल्यूशन करेंगे। सेंटर में अगार प्लेट की डिल्यूश, डिल्यूटेड मीडियम को रख देंगे, फिर एक स्टरलाइज्ड बेंट या फिर एल शेप्ड रॉड होगी जिसे हम स्प्रेडर कह रहे हैं, ठीक है, उसका हम यूज़ करेंगे और उसे हम स्प्रेड करेंगे। स्प्रेड करने से क्या होगा, इंडिविजुअल सेल्स सेपरेट हो जाएंगे, ठीक है, और इंक्यूबेशन होने पर वे क्या करेंगे, सेपरेट कॉलोनीज फॉर्म कर रहे हैं, ठीक है, यानी pure culture उन्होंने फॉर्म कर दिया, ठीक। फिर आती है जो Spread Plate मेथड है, जो Streak Plate मेथड है, उसमें हम क्या कर रहे हैं, Streak Plate मेथड, मेथड के अंदर हम जो माइक्रोबायल मिक्सचर है उसे इनोकुलेटिंग लूप की हेल्प से, ठीक है, इनोकुलेटिंग लूप की हेल्प से हमने क्या किया, एज पर ट्रांसफर कर दिया अगार प्लेट की, किस पर, एज पर। यहाँ पर हमने ना कोई मिक्स की, मिक्सचर किया यहाँ पर और ना हमने इस बार डिल्यूशन किया, ठीक है। फिर हमने स्ट्रीकिंग शुरू करी, ठीक है, स्ट्रीक करना शुरू कर दिया हमने। पहले फर्स्ट सेक्टर को स्ट्रीक आउट किया, फिर हम सेकंड सेक्टर को स्ट्रीक आउट करेंगे और सेकंड सेक्टर को स्ट्रीक आउट करने के लिए हम इनोकुलम फर्स्ट सेक्टर से लेंगे। यही सिमिलर प्रोसेस करके हम और भी सेक्टर्स को स्ट्रीक आउट करेंगे, ठीक है। बस हर बार जो, अ, इनोकुलम होगा वो उसकी जो सोर्स है वो चेंज कर दी जाएगी। थर्ड को हम स्ट्रीक आउट कर रहे हैं तो हम सेकंड से सोर्स लेंगे, फोर्थ सेक्टर को स्ट्रीक आउट कर रहे हैं तो हम थर्ड से लेंगे, ठीक है। अल्टीमेटली यहाँ पर भी क्या होगा, इंडिविजुअल सेल्स सेपरेट हो जाएंगे जो आफ्टर इंक्यूबेशन आपकी सेपरेट कॉलोनीज यानी pure culture फॉर्म करेंगे। फिर बात आती है Pour Plate मेथड की। इसमें हम जो ओरिजिनल सैंपल है उसे कई बार डिल्यूट करेंगे, तो इंपॉर्टेंट है बिकॉज सेवरल टाइम्स डिल्यूट कर रहे हैं। और फिर हम उसे लिक्विड अगार के साथ मिक्स कर देंगे जो 45 डिग्री सेल्सियस पे होगा, ठीक है। इमीडिएटली कल्चर डिशेस में पोरिंग कर देंगे। अगार जब ठंडा हो जाएगा, हार्ड हो जाएगा, उसके बाद हम उसे इंक्यूबेशन होने रख देंगे इंक्यूबेटर में। इंक्यूबेटर होने के बाद हमें देखने को मिलेगा कि इंडिविजुअल कॉलोनीज फॉर्म हो गई, ठीक है।
और फिर बात आती है Enrichment Culture Technique की। Enrichment Culture Technique में हम क्या कर रहे हैं, हम ऐसा ग्रोथ मीडिया प्रोवाइड कर रहे हैं जिससे जो हमारा माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, जो हमें चाहिए पर्टिकुलर माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो हमारे इंटरेस्ट का है, वो ग्रो करे, जबकि कंपटीशन ग्रो नहीं करे, ठीक है। और ये हम कैसे करते हैं, हम कोई भी न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करा सकते हैं जिससे हमारा जो ऑर्गेनिज्म ऑफ इंटरेस्ट है वो यूज़ कर सकता है और दूसरा यूज़ नहीं कर सकता, या फिर कोई ऐसे एनवायरमेंटल कंडीशंस जो उस पर्टिकुलर माइक्रो ऑर्गेनिज्म के लिए फेवरेबल हो और औरों के लिए फेवरेबल ना हो, ठीक है। अल्टीमेटली हमें ऐसे कंडीशन प्रोवाइड कराएँ जिससे वो ग्रो करे और दूसरे नहीं करें, ठीक है। इसका एक अच्छा एग्जांपल क्या हुआ, ऐसा बैक्टीरिया जो डिग्रेड करता है टू फोर डी हर्बिसाइड को, ठीक है, डाइक्लोरोफिनॉक्सी एसिटिक एसिड। तो जो हमारा टॉपिक है वो कंप्लीट हुआ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड जो भी सारे वीडियोज़ है उन्हें शेयर करें ताकि औरों की भी हेल्प हो सके। एंड प्लीज़ डोनेट करें ओनली टेन रुपीज़ पर मंथ। इससे आपकी लाइफ में, मेरी लाइफ में एंड इस वर्ल्ड में एक डिफरेंस क्रिएट होगा। And I will be more motivated कि मैं आपको नोबल सर्विस प्रोवाइड कर सकूँ, better books and tech buy कर सकूँ। So thank you from Biology Bomb, see you next time, take care.